गुड इवनिंग सभी लोगों को। और नाइन फोर्टी हो रहा है, सही है। देखिए, इससे पहले की जो क्लास हुई थी अपनी, मान के चल सकते जी जो अपनी क्लास है ये फर्स्ट क्लास है एक तरह से। लास्ट की जो क्लास हुई थी संडे को हुई थी, nine fifteen three twenty five की कैंडल के बारे में हमने आपको बताया था, उसकी इंपॉर्टेंस को लेकर के और किस तरह से क्या उसकी मार्किंग की जाएगी, ये सच। आज एक स्टेप आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा कुछ एक पॉइंट्स हम आपको बताएंगे। देखिए, अभी लगभग टू वीक्स तक हम आपको चार चैप्टर पढ़ाएंगे। एक तरह से मेन सिलेबस अपना भी हम स्टार्ट नहीं कर रहे हैं, मेन सिलेबस स्टार्ट करने में थोड़ा सा हम समय लेंगे। इसके पहले कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं वो आप लोगों के साथ हम शेयर करेंगे, डिस्कस करेंगे, वीक का समय देंगे। जब नेक्स्ट क्लास होगी तो उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे, फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो इस तरह से मेन सिलेबस के अंदर एंटर करने से पहले पहले कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स ये हम आप लोगों के साथ क्लियर करेंगे। और हम ये चाहते हैं कि इन सभी पॉइंट्स की आप अच्छी तरह से प्रैक्टिस भी करो मार्केट के अंदर, क्योंकि जब ट्रेड हम लोग एग्जीक्यूट कर देते हैं या फिर ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले जो कंफ्यूजन होती है ना माइंड में, ये कुछ छोटे-छोटे पॉइंट्स होते हैं जिनको लेकर के ही हम थोड़ा बहुत कंफ्यूज होते हैं, इन्हें क्लियर करो। जैसे विक हो गई, कैंडल का ओपन और क्लोजिंग प्राइस हो गया, ये विक है, ओपन क्लोज प्राइस सभी लोग जानते हैं, लेकिन क्या इसको जानने से फायदा क्या है? ये तो हमें मालूम है ना कि देखिए ये एक कैंडल हमारी, ये जानना भर ही कि ये वीक है और ये ओपन और क्लोज प्राइस, इससे हम लोग क्या समझते हैं, क्या इन, इस कैलकुलेशन से हमें कुछ फायदा हो रहा है या क्या हम अपने ट्रेड में इन फॉर्मेशंस का कुछ यूज कर सकते हैं। अभी हम लोग ये चीज देखें बिल्कुल बेसिक लेवल से, बेसिक इन द सेंस कि आपको हम विक के बारे में बताते हैं कुछ। विक से लोग बहुत घबराते हैं, विक है और जो विक होती है टोटली स्टॉप लॉस खाने के लिए बनाई जाती है या बनती है, मेन पावर्स बॉडी के अंदर होती है। विक एक तरह से ट्रैप करती है लोगों को। विक को समझने की कोशिश करेंगे। अच्छा, कैंडल्स की जो विक होती है ये किस तरह से रोल प्ले करती है। कैंडल्स देखिए, एक पूरी अपनी कैंडल है, ये जो कैंडल है ये एक नॉर्मल कैंडल है। अब एक ये कैंडल है, इस कैंडल में और इस कैंडल में क्या फर्क है समझते चलिएगा गौर से सारी चीज। एक ये वाली कैंडल और एक ये टेक्निकल क्या बोलते हैं इसको, इन सब चीजों पर मत जाइए, इनका नाम क्या है, मारूबोजू है, ये बहुत स्ट्रांग है, ये मतलब इनके सबके ऊपर मत जाइए, इफेक्ट के ऊपर जाइए, ये काम क्या करती है, नाम में कुछ नहीं रखा है। एक पिन बार है, ग्रेव स्टोन डोजी है, बटरफ्लाई है, इनमें सब में एक ये कैंडल है हमारी विदाउट विक और एक ये कैंडल है पूरी विक। अब ये एक जो कैंडल, जो सेकंड कैंडल हमने ड्रॉ की है, अगर हम देखें टेक्निकली इस कैंडल को हम वीक कैंडल मानते हैं। टेक्निकली इस कैंडल को वीक कैंडल बोला जाता है। वीक क्यों है ये? और ये वाली जो कैंडल है, इस वीक कैंडल के एवरेज में अगर हम कंपेयर करेंगे तो कंपैरिजन में ये मेरी स्ट्रॉन्ग कैंडल होती है। इसमें फर्क क्या है, इन दोनों में फर्क क्या है? अगर आप गौर से देखोगे तो इसमें जो फर्क है सिर्फ और सिर्फ विक का है। इस तरह के भी कैंडल्स आपको दिखेंगे।
या अब ये तो हमने एक आइडियल कैंडल आपके लिए बनाती है। जब आप मार्केट में देखने जाओगे तो इस तरह की हो सकता है कैंडल, इस तरह की कैंडल्स बनती हैं, लेकिन बहुत ज्यादा आप कुछ ऐसी कैंडल देखें, बहुत छोटी छोटी विक दिख रही है, इस तरह की भी कैंडल्स। यहाँ पर फर्क जो पैदा करता है, जो डिफरेंस लेकर के आते हैं, जो पॉइंट, वो होता है विक। तो विक ऐसा क्या मतलब विक अगर इन कैंडल्स के अंदर है तो ये स्ट्रांग बन जाती है, और इस कैंडल के अंदर विक नहीं है तो ये वीक बनती है। ऐसा क्यों? क्योंकि एक कैंडल के अंदर जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस बनाती है, ऐसा माना जाता है कि एक कैंडल के अंदर <clears throat> जो कैंडल विक बनाती है वो विक ही उस कैंडल का सपोर्ट और रेजिस्टेंस होती है, और जिस कैंडल के अंदर विक ही नहीं है उस कैंडल का कोई सपोर्ट और रेजिस्टेंस पॉइंट नहीं बनता, जिस वजह से उस कैंडल का जो इंपॉर्टेंस है वो कम हो जाता है। हमारा मानना है कि प्राइस में जब भी हम मार्क करते हैं तो पूरा एक हाई और लो मार्क करें। कभी भी हम प्राइस में जो ओपन प्राइस है और क्लोज प्राइस या फिर क्लोज और ओपन प्राइस, इन दोनों को मार्क नहीं करेंगे। हम हमेशा प्राइस में हाइस और लो से ही मार्किंग करेंगे। जिस लेवल से प्राइस मेरा ऊपर तक गया है और जिस लेवल से प्राइस मेरा नीचे की तरफ आया है, जहां तक प्राइस ने मूवमेंट दिखाया है पूरी करें। अब फिर से चलते शुरुआत में किस पॉइंट के ऊपर हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं, कैंडल्स की जो विक। एक तो यहाँ पर एक चीज हमने समझाने की कोशिश की कि विक होना कितना जरूरी होता है कैंडल। विक होने से एक कैंडल स्ट्रांग बन जाती है और नहीं होने से वो एक वीक कैंडल बन। अब अगर हमारा पॉइंट ऑफ व्यू सिर्फ विक को लेकर के है, तो क्या अगर हम प्राइस की रीड, प्राइस को रीड करना चाहते हैं तो ये विक से किस तरह से हम विक के थ्रू कैसे रीड कर सकते हैं? बहुत सारे तरीके हैं ना, ऐसा तो नहीं कि इस खाली विक से ही हम कैंडल्स को रीड करें या सिर्फ बॉडी बॉडी से रीड करें। यहाँ पर बहुत सारे इफेक्ट पड़ते हैं। इन्हीं सारे मेथड्स में से अगर हम विक के थ्रू अगर हम प्राइस को रीड करना चाहते हैं तो कैसे करें? जितनी बड़ी विक उतना बड़ा रिजेक्शन, जितना बड़ा रिजेक्शन उतना अच्छा सपोर्ट, जितना अच्छा सपोर्ट प्राइस की सपोर्ट लेने की या फिर रेजिस्टेंस लेने की पॉसिबिलिटीज उतनी ही ज्यादा। ये चीज याद रखिएगा। अब किसी एक कैंडल में हम लोग <clears throat> इस विक का क्या रोल प्ले हो जाएगा, क्या समझते हैं इस चीज से कि प्राइस कहीं ना कहीं मेरा डाउन साइड की तरफ गिर रहा था और यहां से बिल्कुल अप साइड की तरफ आ गया। बिल्कुल अगेन ये जो विक है और ये जो कैंडल्स हम बता रहे हैं ना, एक तरह से अब जब बहुत बेसिक लेवल से हम जाते हैं, बहुत एकदम बिल्कुल शुरुआत से पढ़ रहे थे, तब ये वीक और कैंडल बताई जाती है। लेकिन ये जो चीज हम बता रहे हैं ना, इसके बहुत आगे की। जब शुरुआत एकदम बेसिक से आओगे ना तो ये वीक होती है, ये वीक है, ये ओपन प्राइस है, क्लोज। हम आपको ओपन क्लोज और वीक वीक नहीं बता रहे हैं, हम ये चीज बता रहे हैं कि इनका अब यूज कैसे होता है, मैथमेटिक्स कैलकुलेशन पर आते हैं। लास्ट वन मंथ का हम एक एरिया डिफाइन करेंगे, हमें इस वीक का यूज करना है तो हम कैसे करेंगे। काफी सारी चीजें कम हो जाएंगी, आपको बहुत सारे स्टॉक्स में ये फाइंड करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि अभी तुरंत गए मन में टाटा स्टील आया फट से फाइंड किया, वन मंथ में गए चेक करने लगे तुरंत मिल गया, ऐसा नहीं होगा। हो सकता है कि आपको तरह तरह के स्टॉक्स में देखना पड़े। आप जुबिलेंट फूड में देखो, आईटीसी में देखो, देखो टाटा स्टील देखो, टाटा मोटर्स देखो, जेएसडब्ल्यू स्टील, हिंडाल्को, बजाज फिनसर्व, बजाज फाइनेंस, रिलायंस, कोई भी स्टॉक आपको देखना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। हैवेल्स है, वन मंथ का हो गया।
अभी हमें ये देखना है प्रीवियस पूरे मंथ का, एक तरह से हम देखें तो प्रीवियस पूरे मंथ का एक हाई और लो मार्केट ड्रॉ करती है ना, इनको थोड़ा सा अंडरस्टैंड करते चलिए कि इसमें हम लोग विक नहीं बना रहे, विक बनाएंगे तो भी टाइम लगेगा। तो ये सिर्फ ये कैंडल्स है अपनी, और हम ऐसा एज्यूम करके चलते हैं कि ये पूरा एक हमारा हाई है और एक ही हमारा लो है पूरे मंथ। हमें इस लेवल से कब रिजेक्शंस दिखे, बड़े रिजेक्शन, छोटे मोटे नहीं, बड़े रिजेक्शन। इन रिजेक्शंस का क्या असर पड़ेगा हमारे charts, क्या प्राइस मेरा यहीं से घूम रहा है, या फिर अगर अप साइड की तरफ हम प्राइस को एज्यूम कर रहे हैं, एक पिन बन रही है, तो यहाँ से क्या हो सकता है, प्राइस में अप साइड के मूवमेंट आएंगे, डाउन साइड। जैसे इसको चार्ट पर देख करके समझिए, जैसे कि बजाज फाइनेंस है, इसको करते हैं Day Time Frame पर, <clears throat> सारी मार्किंग्स हटा देते हैं। ये मेरा मई चल रहा है, अप्रैल, अप्रैल की शुरुआत यहाँ से हुई, इसे कैंडल से हुई ना, और पूरे अप्रैल का जो हाई लगा वो यहाँ लगा, एक अप्रैल का जो पूरा हाई था वो यहाँ तक था। इसके बाद में अप्रैल का जो लो है, ये मई हो गया, ये ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अप्रैल, इसका एक ये मेरा लो बना। इन दोनों को आप देख रहे हो, जो भी पूरे मंथ का हाई लगा है वो एक रिजेक्शन कैंडल है, वो एक रिजेक्शन कैंडल है, <clears throat> दोनों ही पिन बार। अब ये तो पूरा मंथ है हमारा जब हम ट्रेड कर रहे हैं। अब इसके प्रीवियस मंथ का ये जो डेट है ये फर्स्ट ऑफ अप्रैल है, यहाँ पर थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च इसका हाई और थर्टी फर्स्ट ऑफ जो मार्च है अपना पूरे मार्च का जो लो है मेरा वो यहाँ पर है। समझ रहे हैं? मतलब यहाँ पर हम लोगों ने चार लाइंस ड्रॉ की हैं और जो भी कैंडल हम ड्रॉ कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं एक पिन बार बन रही है। ऐसा क्यों हो रहा है, इनका क्या रोल प्ले हो सकता है? एक प्रीवियस मंथ और एक इस मंथ का, मतलब टू मंथ्स का हम लोग लेकर के चल रहे हैं। और नेक्स्ट मंथ जो हमारा ट्रेड करने के लिए जो एरिया बन रहा है वो ये वाले पॉइंट्स हैं। अभी बजाज फाइनेंस पूरी, बजाज फिनसर्व पूरी तरह से एक वीक फॉर्मेशन में हम इसको देख पा रहे हैं। वन एंड टू दोनों ही मंथ्स का लो ब्रेक करके प्राइस अभी हमारा काफी अच्छा, काफी बड़ा स्विंग इसने ब्रेक किया। लास्ट ट्रेडिंग सेशन में हमने इसको ट्रेड किया था, कहां से ट्रेड किया था? इस वाले स्विंग के पास से हमने इसको ट्रेड कर दिया था। हालांकि ये स्टॉक साइडवेज रहा, बट मानना मेरा ऐसा था कि यहाँ से थोड़ा बहुत अप साइड के इसके चांसेस हमको मिलेंगे, लॉस में निकले बात अलग है, इसको डिलीट करते हैं। अब यहाँ पर ये जो विक मेरी आई है, क्योंकि चैप्टर याद रखिएगा, हम लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पर एक पिन बार के थ्रू प्राइस को रीड करने की कोशिश कर रहे हैं। अब ये जो पूरा एक पिन बार बना, इस पिन बार के फॉर्म होने के बाद से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ मूव हुआ, पूरा प्राइस अप साइड की तरफ। एंड अगेन यहाँ से देखिए पिन बार मेरी फॉर्म हुई और इस पिन बार के डाउन मूव के बाद इसके नीचे से प्राइस के अंदर जो मूव आया वो डाउन साइड की तरफ आया और प्राइस पूरा हमारा गिरा। <clears throat> हमें देखना यह है कि इस पूरे टू मंथ्स की रेंजेस के बाद से प्राइसेस के अंदर की जो मूवमेंट्स हैं वो किस तरह के होंगे। ये एक मेरा लेवल बन गया, आ, ये वाला, ये टू मंथ्स का मेरा एक लेवल बन गया। ये जो पॉइंट्स है हमारे, एक सपोर्ट और डाउन साइड की तरफ से देखें तो एक रेजिस्टेंस, सपोर्ट और वही सेम अप साइड की तरफ Support Resistance, इस तरह से हम लोग देखेंगे। दो चीजें हैं ना, एक तो हम लोगों ने देखा कि हायर टाइम फ्रेम पर किस तरह से हम लोगों ने यहाँ पे लेवल्स डिफाइन किए। दूसरा, पिन बार को देखने की कोशिश की कि कैसे प्राइस हमारे लोज और हाइज पर पिन बार्स को ड्रॉ कर, समझ रहे हैं? अब इन पिन बार का ही असर है कि यहाँ से प्राइसेस के अंदर जो मूवमेंट आए, प्राइस हमारा हमारे लोज को ब्रेक करके देखिए डाउन साइड की तरफ गिरा, प्रीवियस मंथ का भी लो ब्रेक कर दिया और डाउन साइड की तरफ गिरा। तो इस पूरी गिरावट के दौरान यहाँ पर देखिए एक पिन बार मेरी फॉर्म हुई, एक रिजेक्शन फॉर्म हुआ। इस रिजेक्शन का मतलब क्या है कि कहीं ना कहीं, जैसा अभी हमने ड्राइंग में आपको बताया था कि जितना बड़ा रिजेक्शन होगा उतना ही अच्छा यहाँ से सपोर्ट के चांसेस हमको मिलते हैं। जितना बड़ा रिजेक्शन उतना अच्छा सपोर्ट। सेम चीज यहाँ पर देखिए, जितना बड़ा रिजेक्शन उतना ही अच्छा हमें सपोर्ट मिलेगा। एक तो मंथ का पूरा हमने डाल रखा है, मंथ का लो, और ऊपर से मंथ का लो बना कौन रहा है, एक पिन बार बना रही है, यानी कि एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट हमको मिल रहा है। हमेशा एक ट्रेडर एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट या एक इन्वेस्टर या ट्रेडर जो भी है मार्केट में काम कर रहा है, उसको हमेशा एक स्ट्रॉन्ग लेवल की डिमांड रहती है। आप उसको एक स्ट्रॉन्ग लेवल, आप हमको एक स्ट्रॉन्ग लेवल दे दो, हमें और कुछ नहीं चाहिए। अभी हमने कहा आपसे कि जो शुरुआत के कुछ दिन है ना, इसमें हम लोग यही चीज़ डिफाइन करने की कोशिश करेंगे। मेन सिलेबस में एंटर, एंट्री लेने से एक तो पूरे मंथ का हाई और ऊपर से विक के साथ रिजेक्शन। फिर से हम बोलेंगे जितना बड़ा रिजेक्शन उतना अच्छा सपोर्ट। यहाँ पर देखिए प्राइस ने क्या किया, अपने सपोर्ट्स को ब्रेक कर दिया है डाउन साइड की तरफ। अगर हमें इसे ट्रेड करना होता बजाज फाइनेंस को, बजाज फाइनेंस को तो लास्ट वीक हमने कई करीब दो तीन बार ट्रेड किया है, लास्ट टू लास्ट वीक में दो तीन बार ट्रेड किया है और अभी फ्राइडे को कभी ट्रेड किया था। अब क्योंकि यहाँ के ये वाले जो लेवल हैं, वैसे अगर देख रहे हैं ना तो हमको जो अब और ज्यादा जो स्ट्रॉन्ग लेवल मिला था Day Time Frame पर, जो स्विंग था वो ये वाला था। अब अगर ये लेवल हमारे पास ना होते हुए अगर हम सिर्फ इस पिन बार को देखें तो देखिए इसने कितना अच्छा रिस्पेक्ट किया। कहीं पर भी जब हम कोई पिन बार देखेंगे उसे हमें अलाइन कर लेना है, आपको दिख जाएगा कि प्राइजेस की मूवमेंट जो है वो किस तरह की हो रही है। ये वाला जो हमने लेवल अपना ड्रॉ किया है, देखिए यहाँ से हमको कितनी अच्छी तरह से बजाज फिनसर्व में एक रेजिस्टेंस या फिर एक सपोर्ट की तरह इस लेवल ने वर्क किया, नाइनटीन्थ को भी और ट्वेंटीन्थ जितना भी अभी हम लोगों ने डिस्कशन किया, इससे हम, हम लोग क्या चीज़ समझना चाह रहे हैं। यहाँ पर आइए, सबसे पहली चीज़ मंथली लेवल्स, और इन मंथली लेवल्स को स्ट्रॉन्ग करने के लिए जिस कैंडलस्टिक का हम लोग यूज कर रहे हैं वो है, कुल मिलाकर के ये दो पॉइंट्स हैं जिनके ऊपर हम लोग फोकस करने वाले हैं पूरे नेक्स्ट वीक। और हमें ये देखना है कि ये जो मंथली लेवल्स है ना, ये किस तरह से मार्केट में अपनी इंपॉर्टेंस दिखाते हैं। एक और एग्जांपल हम लोग लेंगे, कोई भी चार्ट एच डी एफ सी है, H D F C side में बहुत इसका जो मूव होता है ना, अब ये भी निकल जाएगा। अगर इसने ये वाला लेवल ब्रेक किया ना, एच डी एफ सी भी चला जाएगा। चलिए फिलहाल अभी का हमारा जो अपना काम है, रिलायंस भी ले सकते हैं। ये मई है, मई से पहले अप्रैल, अप्रैल का जो पूरा हाई है वो ये वाला फिफ्थ ऑफ अप्रैल, और जो पूरे अप्रैल का लो लगाया I hope I think nineteen April, हाँ यही है, प्रीवियस मंथ का पूरा हमने हाई और लो मार्क कर लिया और प्राइस भी उसी लेवल पर ट्रेड कर रहा है। अब मार्च, मार्च का जो पूरा मेरा लो है एट्थ ऑफ मार्च, और जो हाई है वो ठीक है। हमने ये चार लाइन्स अपनी ड्रॉ, यहाँ पर देखिए क्या हो रहा है, ये जितने भी लेवल्स हमने अभी अब ड्रॉ किए हैं, ये मेरा नेक्स्ट वीक के लिए पूरा एक रेंज बन जाएगी, पूरा एक जोन बन जाएगा। प्राइस जब तक, <clears throat> जब जब प्राइस आपका इस लेवल पर आएगा, ये लेवल आपके एक्टिव होंगे। प्राइस जब इस लेवल पर जाएगा, आपको यहाँ से देखना है कि प्राइस में कब शॉर्ट सेलिंग हो रही है, मार्केट कंडीशंस को देखते हुए। प्राइस जब हमारा इस लेवल के ऊपर चला जाएगा तो हमको देखने की प्राइस में कब यहाँ पर बाइंग हो रही है, मार्केट कंडीशंस को देखते हुए। अब ये मार्केट कंडीशंस क्या है, इसके ऊपर अभी डिस्कशन नहीं, एक एक पॉइंट क्लियर करते चलेंगे। अभी जो चीज हम देख रहे हैं वो है सिर्फ Day Time Frame का लेवल। तो हम मान सकते हैं और हम यही बोलेंगे कि अभी जो आपको काम करना है ना, वो सिर्फ इन लेवल्स को देखते हुए, इन लेवल्स पर आ जाने के बाद में मार्केट की मूवमेंट किस तरह की हो रही है, ये चीज देखिए, है ना। यहाँ पर जब प्राइस आ रहा है तो क्या मूवमेंट शो हो रही है, प्राइस इन लेवल्स को ब्रेक करके डाउन साइड की तरफ जा रहा है तो क्या हो रहा है। और इसमें इन्हीं लेवल्स के पास में जैसे पिन बार बन रही है, अब इसमें तो ये एग्जाम्पल नहीं है, चलिए रिलायंस देखेंगे, बट जो चीज अभी हम दिखाना चाह रहे हैं आपको कि इन लेवल्स के पास में हमें पिन बार भी फाइंड करना, उसको देखिएगा। अगर ये पिन बार बनती है ना और प्राइस उस दिशा में जाता है तो भी आपको अच्छे मूव दिखे, एक रिजेक्शन शो। फिलहाल जो सबसे पहला अपना टारगेट रहेगा इस वीक का वो है अपने इन मंथली लेवल्स को ड्रॉ करके इनके पास में होने वाले प्राइस के मूवमेंट को ऑब्जर्व करना, पूरी तरह से देखते रहे। क्योंकि जब हम ट्रेड करने के लिए आपसे बोलेंगे तब ऐसा ना हो कि आप ट्रेड करने को और बस ट्रेड करने लगे, तो उसका कोई एक्सपीरियंस आपके पास। तो इन लेवल्स के पास में आ जाने के बाद में प्राइसेस के अंदर की जो मूवमेंट्स है ना वो किस तरह की होती हैं, इस चीज को देखना होगा। ठीक है, अभी रिलायंस बताया था आपने, रिलायंस को ओपन करते हैं। <clears throat> जो मंथ हमारा चल रहा है हम उसको छोड़ेंगे, मई है, मई अप्रैल, twenty ninth of April, twenty ninth April high mark करेंगे और एटीन्थ अप्रैल इसका लो मार्क। ये हो गया ना प्रीवियस मंथ का पूरा हमने ले लिया। और अब previous to previous month March और थर्टींथ हो गया ना, चार लेवल्स हम लोगों ने डिफाइन कर लिया अपने। नेक्स्ट मंथ प्राइजेस की movement twenty ninth, twenty May, okay. अब जब जब प्राइस हमारा हमारे इन वाले पॉइंट्स पर आएगा हम इसको देखें, फिफ्थ ऑफ मई को क्या हुआ होगा, फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आइए, फिफ्थ ऑफ मई, इन पॉइंट्स के पास से ही प्राइस आपका डाउन मूव उसने शो किया और नीचे की तरफ गिर गया। इसके बाद में कब प्राइस हमारे लेवल पर आया है, यहाँ पर देखिए, इस प्राइस के लेवल के पास में ही आपको प्राइस की एक्टिविटीज दिखी। टेंथ मई को क्या हुआ है, उस लेवल्स पर पहुँच जाने के बाद में रेजिस्टेंस लिया और रेजिस्टेंस के बाद में प्राइस हमारा नीचे गिरा। जितना बड़ा रिजेक्शन होगा उतना ही अच्छा आपको सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस मार्केट बना करके देगी। हर जगह ये वर्क करेगा, आप कोई भी टाइम फ्रेम लगा दो और कोई भी चार्ट लगा दो, याद रखिएगा। लेकिन हम लोगों को करना क्या है इस पूरे वीक में, सिर्फ अपने लेवल्स की प्रैक्टिस करनी है। कैसे आपके लेवल्स के पास में प्राइस के मूवमेंट हुए हैं, अगले दिन पूरी तरह से गैप डाउन और गैप अप हुई है मार्केट तो हाई volume के साथ ब्रेकआउट आए होंगे। वॉल्यूम्स को ऑन कर लें, हाँ देखिए कितने अच्छे वॉल्यूम्स आए पूरे दिन आपकी मार्केट अपसाइड की तरफ। फिलहाल मार्केट तो पूरी बुलिश थी ही, लेकिन मार्केट बुलिश या बेरिश का यहाँ पर हम लोग बात ही नहीं कर रहे हैं। यहाँ पर जो चीज़ हम लोग देखना चाह रहे हैं वो है हमारे लेवल किस तरह से वर्क कर। काफी अच्छा मूवमेंट रहा, निफ्टी को पूरा रिलायंस ने उठा करके रखा है लास्ट वीक। उम्मीद थी हमको कि जो स्टॉक हम ट्रेड करें वो भी अच्छा थोड़ा बहुत चल जाएगा, वो नहीं चला। आई होप क्लियर हुआ होगा, इतना कुछ हार्ड और जितना टफ नहीं है, बहुत सिंपल है। प्रीवियस वीक के प्रीवियस मंथ के हाई लोस और प्रीवियस टू प्रीवियस मंथ के हाई लोस मार्क करने हैं और अपने उन मार्किंग के पास में लेवल्स के आने का वेट करना है। उसके बाद उस पर होने वाले मूवमेंट हम लोग देखें। इतनी सी चीज। अब बारी आती है कौन से स्टॉक्स, ओनली फाइव टू, अब ये only five to eight stocks क्या है, ये आपके खुद के स्टॉक्स होंगे, क्योंकि अभी कोई भी स्टॉक सिलेक्शन हम नहीं बताएंगे आपको कहाँ से कैसे स्टॉक्स निकालने के। खुद अपने पांच से आठ, पांच ही बहुत है, अगर हमारी मानो तो आप पांच ही रखो, लेकिन आपको लगता है नहीं पांच कम है, पांच ऊपर तो आठ रखो, आठ से ऊपर मत जाना। अपने खुद के कुछ private stocks, private in the sense कि अपने खुद की वॉच लिस्ट, इन स्टॉक्स को आपको हमेशा देख, समझ रहे हैं, चाहे जैसा भी आप स्टॉक सिलेक्शन का मेथड लेकर के आओ, कोई भी स्टॉक ट्रेड करो, लेकिन ये ऐसे स्टॉक्स होंगे जो कि आप हमेशा देखो और अभी से इसके प्रैक्टिस स्टार्ट करो, ये फिक्स्ड कर दो आपकी वॉच लिस्ट में, ये स्टॉक हमेशा होंगे कि इन स्टॉक्स को आपको रोज देखो। ये आठ स्टॉक्स मंथ के लेवल्स आप इसके ऊपर ड्रॉ करो और देखो कि क्या एक्शन रिएक्शन आपके लेवल्स के पास में मार्केट करता है। अब क्योंकि ये मंथली का टाइम फ्रेम है तो थोड़ा सा बड़ा है, आप एक बार लेवल ड्रॉ कर लोगे और पूरे वीक में जब आप देखोगे तो आपको थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये तो आया ही नहीं है। और दूरी जब देखोगे आपके स्टॉक्स में दूरियां भी काफी ज्यादा हैं, मतलब ये लेवल है, अब यहाँ पर है और ये मंथली टाइम फ्रेम का चार्ट है। हो सकता है कि आपके लेवल पर प्राइस में आने को, प्राइस आपके लेवल पर आते आते बहुत समय लगा दे, क्योंकि लेवल दूर होंगे ना, तो इसीलिए क्या करो कि यहाँ पर वॉच लिस्ट थोड़ी सी अपनी बढ़ा सकते, या ऐसे ही स्टॉक्स सेलेक्ट करो जो कि मंथली लेवल के पास, उनको देखते रहो केवल इसी के लिए। मंथली लेवल्स जब आप ड्रॉ करो और मंथली लेवल्स की जब प्रैक्टिस करो, थोड़ा सा आप उसमें अपने स्टॉक्स इंक्रीज कर सकते हो, बढ़ा सकते हो। क्यों बढ़ा सकते हो ये भी हमने बताया, लेकिन अपनी एक वॉच लिस्ट बना लो अभी से आप लोग, उसको हमेशा देखो, रोज देखो। जितने भी सेक्टर हैं सबके हाई वेटेज स्टॉक उठा लो और वॉच लिस्ट में ऐड कर लो, उनको देखा ही करो, ठीक है। ये एक चीज, और इसको थोड़ा सा बैक टेस्ट करिएगा। बैक टेस्ट करने के बाद में अगर कुछ आपके इसके अंदर डाउट आते हैं, कुछ क्वेश्चंस आते हैं, तो कल की क्लास होगी सेम टाइम पर, हम आपको लिंक शेयर कर देंगे ग्रुप में, आप लोग ज्वाइन करो और जो भी डाउट आता है उसको हम लोग क्लियर करें। तो आज का जो टॉपिक था हम लोग ये पर खत्म करते हैं अपना, और कल के दिन वापस हम लोग मिलेंगे। प्रीवियस मंथ के लेवल्स ड्रॉ करने और प्रीवियस टू प्रीवियस मंथ के लेवल्स ड्रॉ करने हैं, और जो भी लेवल्स आप ड्रॉ करोगे अपने लेवल्स के पास में आकर के रिजेक्शन देख लेना बस। रिजेक्शन अगर मिलते हैं तो आपको अच्छे रिजल्ट्स देखने को, इतना सा काम करना है। Day Time Frame मतलब हायर टाइम फ्रेम का मतलब Day Time Frame, और लोअर टाइम फ्रेम पर जब हम लोग जाएंगे ना तो फाइव मिनट्स का टाइम फ्रेम होगा। ये दो ही टाइम फ्रेम हम यूज करेंगे, और बहुत मतलब रेयर होता है कि हम थ्री मिनट्स का टाइम फ्रेम भी यूज करें, लेकिन उसके बारे में भी आप मत सोचिएगा थ्री मिनट करना है नहीं करना है, फाइव मिनट और डे टाइम, ठीक है। क्लास क्लोज करते हैं यहीं पर हम लोग, और कल के दिन वापस। Thank you, good night.